नमस्कार दोस्तों, मैं Jyotsna Khullar blessings audio team Jaipur से न्यू Energy के ग्यारहवें ऑडियो में Energy के काम करने के तरीके को समझेंगे। Energy भंवर की तरह घूमती है। इस Energy के भंवर का घूमना ध्यान करते समय कुछ लोगों को महसूस होता है। यह भंवर ऊपर की तरफ छोटा होता है और नीचे की तरफ चौड़ा होता है और ध्यानी के अनुभव से यही भंवर की Energy नीचे से ऊपर तक चौड़ी होते हुए या कम होते हुए या बहुत तेज होते हुए भी दिखाई देती है। एक समय में यही Energy हमारे अंदर नीचे उतरती हुई आई और अब साधना के द्वारा फिर वापस ऊपर जा रही है। धीरे धीरे सृष्टि में एक रुकावट की दशा आ गई। चेतना अब नीचे उतरना रुक गई। अंधेरे और उजाले के बीच लड़ाइयाँ अब आगे नहीं बढ़ने की दशा में आ गई। मानव को ऐसा लगा कि कुछ समय के लिए विश्व की वृद्धि रुक गई है। ऐसा लगा कि एक एंगल में रुक गई है और दूसरे एंगल से देखें तो वह बढ़ रही है। अगर हम इसको दूसरे तरीके से कहें कि सृष्टि का रुक जाना रुक जाना नहीं होता, यह रुकावट भी एक तरीके से उसका विकास ही होता है। इस तरह की रुकावट हमारी बुद्धि को तेज बनाती है। उस रुकावट में भी एक कदम आगे बढ़ाने जैसा होता है। एक एंगल से देखते हैं तो लगता है सब कुछ रुक गया, लेकिन दूसरे एंगल से सोचते हैं तो वही रुकावट हमें आगे बढ़ने में मदद करती है, हमारा विकास होने में मदद करती है। जो हम किसी भी चीज़ में हिस्सा लेते हैं, अगर उस हिस्से में, उस कार्य में हमें सफलता नहीं मिलती तो एक थकावट और चिड़चिड़ापन होता है। विश्व में Energy का विस्तार होना और काम करना रुक गया तो व्यास ने इसे ग्रिड लॉक का नाम दिया है। सब लोगों को लग रहा कि अब सृष्टि आगे नहीं बढ़ सकती, लेकिन व्यास के कहने के अनुसार किसी न किसी दिशा में सृष्टि कुछ दिनों के लिए वास्तव में रुक गई थी और यह बात खगोल में रिकॉर्ड हुई है। ऐसा हमारी पीढ़ियों के खगोल के वैज्ञानिक नक्षत्र को देखकर इस विषय को समझा सकते हैं। सृष्टि के रुक जाने का मतलब है कठिन समय का निर्माण होना। इसका मतलब नए तरीकों को सोचने की ज़रूरत है, द्वंद्व को संपूर्ण तरीके से समझने की ज़रूरत है।
और इसे संपूर्ण तरीके से समझने के लिए हमारे अंदर जागरूकता बढ़नी चाहिए, कुछ नई बातों के बारे में जानना चाहिए। सृष्टि के विस्तार के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही था। इस एनर्जी की रुकावट का कोई ना कोई हल तो ढूंढना था और यह हमें पता चल गया था कि युद्ध के द्वारा हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं और युद्ध से एक कदम आगे बढ़ने के लिए हमें नई चेतना को समझना था। जब पहली सृष्टि के अंदर सबकी चेतना के बीच में लिंक है, तब एनर्जी के लक्षण के हिसाब से और कंपन के हिसाब से सब एक दूसरे को लोग पहचानते हैं और हमारा नाम भी हमारे कंपन की तरह ही था। इस परिस्थिति में नया हल निकालने के लिए सभी लोग इकट्ठे हुए। बहुत सारे लोग इस समावेश में शामिल हुए। जो लोग आग की दीवार को पार करके आए थे, उन सभी लोगों ने इस समावेश में भाग लिया और द्वंद्व के बारे में और एनर्जी के निर्माण के रुकावट के बारे में चर्चा की। उन्होंने यह जान लिया कि अब यह समस्या अकेले व्यक्ति के समझ से परे है। इसीलिए सब लोगों ने मिलकर अपनी शक्ति को इकट्ठा करके आर्क एंजल्स का निर्माण किया। यह नाम पश्चिम में ज़्यादा लिया जाता है। वहाँ के लोग ईसाई धर्म को मानते हैं और ईसाई धर्म में इस तरह के नामों को लिया जाता है। उस समय में पैदा हुई एनर्जी को आर्क एंजल्स कहते हैं। और हमें इसे और अच्छे से समझना है तो इसके उदाहरण हम अपने ही पुराणों से लेते हैं। राम के नाम के बारे में सोचते हैं तो हमें उससे जुड़ी हुई कहानियाँ याद आती हैं जिन्हें हम मानते हैं। और अगर उसके बाहर कुछ हमें सुनने को मिलता है तो मानने को तैयार नहीं होते। लेकिन सच यह है कि राम के अवतार से पहले ही राम तत्व मौजूद था। ठीक उसी तरह हनुमान तत्व, गणेश तत्व और कई पात्र पुराणों में आने के पहले से ही थे। एक महान स्त्री ने कहा है कि आर्क एंजल गैब्रियल हमारा हनुमान है, लेकिन हम इन बातों को बहुत आसानी से नहीं मानते हैं। इसीलिए हमें यह बात समझनी चाहिए कि यह केवल एक धर्म की कहानी नहीं, पूरी सृष्टि की कहानी है।
सब कुछ विपरीत तरीके से बिखरा हुआ है। उस सब चीज़ों को ठीक करने के लिए आर्क एंजल्स का निर्माण किया। जैसे उदाहरण के लिए हम अपने पुराणों से समझते हुए कह सकते हैं कि राक्षस का संहार करते हुए पराशक्ति को देवताओं ने अपने अंदर की शक्तियों को मिलकर उस देवी को दिया, जिससे देवी के अंदर उस युद्ध को करने के लिए एक अद्भुत शक्ति आई। ठीक इसी तरह सब लोगों ने मिलकर कठिन संकल्प करके शक्तिशाली आर्क एंजल्स का निर्माण किया। आर्क एंजल्स भी एंजल ही हैं, लेकिन एंजल्स में अति श्रेष्ठ हैं। और आर्क एंजल्स ने भविष्य में अपनी दृष्टि का विस्तार करते हुए, गहराई से सोचते हुए यह बताया कि हम अपने कंपन को और भी कम करें, तब द्वंद्वत्व को अच्छे से समझ पाएँगे और हमें इस अनुभव को समझ के द्वंद्वत्व को गहराई से जानकर अच्छे बारे में और बुरे के बारे में, अंधेरे के बारे में और उजाले के बारे में, जो ड्युअलिटी के बीच में सामंजस्य है और एकता है, वह समझ आएगी। यानी उस वक्त ड्युअलिटी को समझने के लिए विचार शुरू हो गए। इसीलिए पोलैरिटी इंटीग्रेशन या द्वंद्वत्व की एकता में किसी न किसी दिन ज़रूर निर्माण होगा। यह बात सब समझ गए थे, लेकिन कब और कैसे निर्माण होगा ये किसी को नहीं पता था। द्वंद्वत्व में एकता लाने की कोशिश की गई। अब हमारे अंदर यह प्रश्न उठता है कि सब लोगों ने आर्क एंजल्स का जो निर्माण किया तो युद्ध क्यों हुए? और दिव्य जीत की तरह रहने वाले हम उस समय संपूर्ण अंधेरे की तरफ या संपूर्ण उजाले की तरफ क्यों झुक गए? हमें सिर्फ अंधेरे के बारे में या उजाले के बारे में ही पता था। मतलब या तो हम राक्षस की तरह व्यवहार कर सकते हैं या देवता की तरह रह सकते हैं। ऐसे में हम सब लोगों ने मिलकर अपने अंदर की शक्तियों को मिलाकर आर्क एंजल्स का निर्माण किया। हमें आर्क एंजल्स के अंदर अपने सभी के अनुभव मिल सकते हैं। दो तरह के अनुभव जाने जाते हैं, या तो राक्षस या देवता। लेकिन द्वंद्वत्व क्या है? ये दोनों तरह के पक्षों को एकता में लाकर उसके मिश्रण के रूप में है, यानी कि हमें मध्य मार्ग पे चलने का तरीका समझ में आता है।
अब इसके बारे में अगर और स्पष्ट रूप से समझें कि आर्क एंजल की सृष्टि करते समय सिर्फ सूचना देने के लिए ही उनकी प्रोग्रामिंग की गई थी, लेकिन क्या सूचना देने से उनकी जिम्मेवारी खत्म हो जाएगी? जो काम करना है उसमें हम आगे बढ़ रहे हैं। जब हम संपूर्ण होते हैं तो हमेशा बाहरी मुख से सृष्टि करते हैं और स्पिरिट की सृष्टि हमेशा बाहरी मुख होती है। अब समझ में आया कि हमें रुक कर, अंतर्मुखी होकर, सिर्फ अकेले में अपने आप को पहचानते हुए, अपने अंदर के व्यवहार को सम-, समझते हुए अपने आप को जानना होगा। इसे हम उदाहरण की तरह समझें तो पेड़ पर उगे हुए एक फल को अगर हम देखते हैं तो फल बड़ा होकर अपने असली आकार में आता है, लेकिन अब जो आगे होता है वह बाहर का विकास नहीं है, वह जो भी होता है उसके अंदर का विकास होता है, यानी फल अंदर से पकता है। बाहर की वृद्धि को रोककर अंदर ही अंदर फल को पकने देना चाहिए और ये अंदर ही अंदर पकता हुआ फल भी एक तरह का विकास ही है। और इसी उदाहरण को हमें अपने अंदर समझना चाहिए। इसके लिए उच्च चेतना स्तर पर एक समझौता हुआ। तब सबके देह भौतिक शरीर नहीं थे, वह कांति की देह से थे। उनकी पहचान उनकी एनर्जी और कंपन के हिसाब से होती थी। लोबसांग रामपा कह रहे हैं कि मरने के बाद एस्ट्रल प्रपंच में जाने वाले को उसके रूप या नाम से नहीं जाता, जाना जाता, उसे कंपन के द्वारा जाना जाता है। हम फिल्मों में देखते हैं कि पुलिस या कांस्टेबल को उसके नंबर से बुलाया जाता है, ठीक ऐसा ही ऊपर होता है। हमारी उंगली का छाप जैसे अलग-अलग होता है, ठीक उसी तरह हर किसी के कंपन भी अलग-अलग होते हैं।